Good morning students, welcome to online class. बच्चों, हम तुम्हारे इंग्लिश मैरीगोल्ड रीडर का रीडर का यूनिट थ्री तक पढ़े थे। आज पढ़ेंगे यूनिट फोर, चैप्टर है रेन। तो बच्चों पेज नंबर फिफ्टी फोर निकालो। देखो मैं पढ़ दे रही हूँ। The rain is rain the rain is raining all around, it falls on field and tree, it rains on the umbrellas here and on the ships at sea. The rain is raining all around, it falls on field and tree. चारों ओर बारिश हो रही। बच्चों रेन का मतलब क्या है? बारिश है ना। तो so the rain is raining all around, चारों तरफ बारिश हो रही है। All around, the rain is raining all around, it falls on field and tree. ये बारिश कहाँ पर गिर रही है? फील्ड पर और ट्रीज पर। It rains on the umbrellas here, और कहाँ पर गिर रही है? अम्ब्रेलास के ऊपर। And on the ships at the sea, sea मतलब समंदर, समंदर में जो शिप्स होते हैं ना वहां पर भी गिर रहे हैं। And on the ships at sea. तो बच्चों यहाँ पर देखो नीचे न्यू वर्ड्स है, न्यू वर्ड्स है F I E L D field. Field का मतलब क्या है? मैदान, जहाँ पर तुम खेलते हो ना। अम, फिर है umbrella, U M B R E L L A S, umbrella का मतलब है क्या? छाता। S H I P ships का मतलब है क्या? जहाज। तो बच्चों ये जो न्यू वर्ड्स नीचे है ना, इसको तुम लोग इंग्लिश, तुम्हारी इंग्लिश कॉपी में फाइव टाइम्स लिखना। हाँ ठीक है बच्चों, फिर इसके बाद हम आएंगे इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ। देखो नंबर वन है where does the rain fall. मैं question where does the rain fall, मैं क्वेश्चन आंसर कॉपी में लिखी हूँ, तुम लोग अपने कॉपी में उतर लेना यहाँ से देख देख के। देखो where does the rain fall, the rain falls on field and tree, the rain falls on field and tree. Number two, what do people use when it rains? People use umbrellas when it rains. People use umbrellas when it rains. Okay बच्चों, इसको ये दो, दो ठो क्वेश्चन था, दो ये दो क्वेश्चन का आंसर है, ये इसको तुम अपने इंग्लिश कॉपी में उतर लेना। और ये जो न्यू वर्ड्स है ना यहाँ पर, ये न्यू वर्ड्स को भी इसका स्पेलिंग याद करना, ठीक है। Okay, thank you.